Hello friends, welcome to Sandeep Agarmor tutorial. दोस्तों, अभी मैं आप लोगों को arduino प्रोजेक्ट्स और उन प्रोजेक्ट्स की किस तरह से प्रोग्रामिंग की जाती है इसके बारे में बता रहा हूँ। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरह से हम बिना किसी फिज़िकल डिवाइस के भी, बिना arduino board के भी हम किस तरह से सिमुलेशन का यूज़ करके एक साइट मैंने बताई थी, वेबसाइट, जिसकी सहायता से हम ऑनलाइन ही अपना प्रोजेक्ट बना करके और उसे प्रोग्राम करके किस तरह से रन करके देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो arduino प्रोग्राम होता है उसका बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, वहाँ पर हमें किस तरह से arduino के प्रोग्राम राइट करना होते हैं, इसके बारे में बताऊंगा। और दोस्तों, यदि समय ज़्यादा नहीं होता है, समय अगर परमिट करता है, तो मैं आपको इसी वीडियो में बता दूंगा कि एक LED को किस तरह से हम आसानी से arduino board की सहायता से ब्लिंक करा सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको हमारा यह वीडियो आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं या आप इसमें कुछ सुधार चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करें और अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो को लाइक शेयर करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम इस तरह के वीडियो आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड कर सकें।
दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया कि किस तरह से हम वो क्विक वेबसाइट का यूज़ करके सिमुलेशन करके आसानी से arduino प्रोजेक्ट्स को बना सकते हैं और उन्हें रन करके देख सकते हैं। मैंने आपको बताया था कि हम यहाँ पर कोई भी कंपोनेंट को ऐड कर सकते हैं और उसे हमारे इस बोर्ड पे कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी एक LED connect किया हुआ है। तो दोस्तों, यदि मान लीजिए आप किसी भी समय इसे मान लीजिए डिटेच करना चाहते हैं यहाँ से, तो उस पर लेफ़्ट क्लिक करें, उस पर राइट क्लिक करें और यहाँ से इसे जो डिलीट वाला ऑप्शन आता है यहाँ से इसे डिलीट कर दें। तो ये देखिए हमारा LED जो है वह भी डिलीट हो चुका है। तो चलिए मैं आपको अब प्रोग्रामिंग के बारे में समझाता हूँ। तो यहाँ जो आप देख रहे हैं ये 1 2 3 10 जो है ये हमारे प्रोग्राम की लाइन्स हैं, ठीक है। यहाँ पर प्रोग्राम लिखा हुआ है, आप देख रहे होंगे यहाँ पर लिखा हुआ वॉइड सेटअप, ठीक है। तो दोस्तों ये जो है ये हमारा एक सेटअप है। जिस तरह से दोस्तों कोई भी प्रोग्राम होता है, कोई भी फंक्शन होता है, जो फिजिकल प्रोग्राम फंक्शन होते हैं, ठीक है, तो उसके लिए हमें कुछ सेटअप लगाना पड़ता है, कुछ सेटअप लगाने पड़ते हैं। जैसे कि मान लीजिए सपोज़ कि हम कोई प्रोग्राम करने जा रहे हैं तो वहाँ पे टेंट लगाना होता है, वहाँ पर लाइटिंग करना होती है। तो इसी तरह से दोस्तों मान लीजिए हमने ये बोर्ड बनाया है, इस बोर्ड में LED कहाँ लगा हुआ है, किस पिन पर कनेक्ट है, कौन सी पिन आउटपुट की है, कौन सी इनपुट की है, यह सभी बातें हमें इस प्रोग्राम को भी बताना होता है, ठीक है। ताकि जो ये माइक्रो कंट्रोलर लगा हुआ है
यहाँ पर जो माइक्रोकंट्रोलर चिप यूज़ हो रही है उसे हमें पूरी बातें बताना पड़ती है प्रोग्राम के माध्यम से कि इसमें कौन सी पिन का यूज़ हम किस तरह से कर रहे हैं, कौन कौन सी डिवाइस इसमें कनेक्ट है, यह सभी बातें हम इस सेटअप प्रोग्राम में बता दें। ठीक है, तो यहाँ पर आप ध्यान रखें इसमें जो पिन्स होती हैं इनमें इनपुट और आउटपुट के लिए कोई अलग पिन नहीं होती है। तो यहाँ पर आप देखें ये 0 पिन से लेकर के ये पिन नंबर जो यहाँ पर 13 है, ये पूरी हमारी डिजिटल पिन्स होती हैं। ये डिजिटल पिन ही आप इनपुट और आउटपुट दोनों के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से ये एनालॉग अगर आप सेंसर को जोड़ रहे हैं तो यहाँ पर A0 से लेकर के A5 तक पिन्स होती हैं। इन पिन्स को आप इनपुट और आउटपुट दोनों की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको प्रोग्राम के बारे में और थोड़ा डिटेल में बताता हूँ। तो मैं पहले यहाँ पर आपको एक डिवाइस ऐड करते जाता हूँ और उसका किस प्रकार का सेटअप होता है यहाँ बताते जाता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ से एक LED ले लेते हैं। ठीक है, उस LED को हम कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर LED ले आते हैं हम लोग। ठीक है, और उसके बाद देखिए ये मेरी जो LED है, इस LED को मैं पिन नंबर 13 पर कनेक्ट करूँगा। ठीक है, तो यहाँ से इसे पॉजिटिव सप्लाई दे देता हूँ मैं। इसे कनेक्ट करके ये पिन नंबर 13 पर कनेक्ट कर दिया और दूसरे टर्मिनल को मैंने यहाँ ग्राउंड पर कनेक्ट कर दिया। ठीक है, इसे आपको इसे भी ग्राउंड में, इसमें बोर्ड में 3 ग्राउंड दिए होते हैं। एक ये वाला ग्राउंड पिन है जो 13 से जस्ट ऊपर है। इसके अलावा 2 ग्राउंड पिन आपको यहाँ पर नीचे जो पावर सप्लाई रेल्स होती है वहाँ पर भी दिखते हैं। यहाँ पर भी आप इसे कनेक्ट कर सकते थे, लेकिन हम चूँकि यह पिन 13 के पास में ही है तो यहाँ पर इसे कनेक्ट करना कन्वीनियंट होता है, सुविधाजनक होता है, इसीलिए हमने इसे यहीं पर कनेक्ट कर दिया है। अब देखिए हमने इसे LED को पिन नंबर 13 पर कनेक्ट किया है। ठीक है, इसका जो पॉजिटिव पिन है वो पिन नंबर 13 पर कनेक्ट किया है। तो हमें इस प्रोग्राम को बताना होगा कि हमारी पिन नंबर 13 जो है वहाँ पर LED connect किया हुआ है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर टाइप करेंगे आप इंटीजर, ठीक है, INT type करें और यहाँ पर इसे बता दें कि ये हमारी LED pin है। ठीक है, LED और पिन। ठीक है, तो दोस्तों ये जो प्रोग्राम होता है इसमें केस सेंसिटिव होता है और जिस तरह से हम यहाँ पर टाइप कर रहे हैं उसी तरह से आपको इसे टाइप करना होता है। ठीक है, तो इंटीजर LED pin और यहाँ पर इक्वल टू 13। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पर लगा देते हैं सेमी कॉलन।
ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों हम इस सॉफ्टवेयर को ये सेंटेंस लिख करके, ये सेंटेंस होता है जिस तरह से हमारे हिंदी या इंग्लिश में हम सेंटेंस बनाते हैं वाक्यों को, उसका एक अपनी शब्दावली होती है, उसके अपना एक इस ग्रामर और स्ट्रक्चर होता है। उसी तरह से प्रोग्रामिंग के भी अपने वाक्यांश होते हैं, उसको उसी तरह से आपको लिखना होता है। तो आप इस प्रोग्राम में जब भी इसको बताएंगे कि कौन सी पिन आपकी एलईडी है या कौन सी पिन पर आपने टेम्परेचर सेंसर है, जो भी चीज़ें जोड़ी हुई हैं, तो उन्हें बताने के लिए इस तरह से आपको यहाँ पर इंटीजर लिख करके उस डिवाइस का नाम और उसे किस पिन पर जुड़ा हुआ है ये बताना होता है और बाद में सेमीकोलन लगाना होता है। ठीक है, धीरे धीरे आप इस चीज़ के यूज़ टू हो जाएंगे और आपको इसमें काफ़ी धीरे धीरे आपको जो है ईजीली यह समझ में आने लगेगा। अभी आप केवल इतना याद रखें कि इस सेंटेंस में मैंने बताया है कि ये पिन नंबर 13 पर एलईडी कनेक्ट किया हुआ है। यदि मैं इसे पिन नंबर 12 पे कनेक्ट करता तो यहाँ पर पिन मुझे 13 लिखना होता। ठीक है, तो इस तरह से हमने अभी इस एलईडी को इस बोर्ड पर कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पर हमने फिजिकली कनेक्ट किया हुआ है और लेफ्ट हैंड साइड पर हमने इसे प्रोग्राम में बता दिया है कि ये पिन नंबर 13 पर कनेक्ट है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने ये तो बता दिया कि ये एलईडी जो है पिन नंबर 13 पर कनेक्ट, लेकिन अब हमें सेटअप करना होगा। सेटअप मतलब क्या होता है कि इस एलईडी को अब ये पिन जो होती है, जैसा मैंने बताया कि ये पिन जो होती हैं, ये यही पिन से हम इनपुट और आउटपुट दोनों की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो सेटअप करना होता है तो हम इस प्रोग्राम के वॉइड सेटअप वाले जो पार्ट होता है इसमें हम बताते हैं कि हमारा एलईडी जो arduino है उसका कौन सा पिन इनपुट के रूप में यूज़ हो रहा है, कौन सा आउटपुट के रूप में यूज़ हो रहा है। तो इस तरह से हम पूरा सेटअप अभी यहाँ पर क्रिएट करते हैं और ये पूरे प्रोग्राम को केवल एक ही बार बताना होता है आपको। जब ये प्रोग्राम चल रहा होता है तो यहाँ पर ये जो वॉइड के अंदर ये वाला जो पोर्शन है, ये वॉइड के अंदर वाला जो पोर्शन है, ये वाला, ये पोर्शन केवल एक ही बार रन होता है। लेकिन ये जो लूप वाला पोर्शन है, ये लूप वाला पोर्शन जिसे मैंने अभी हाईलाइट किया, यह प्रोग्राम बार बार इस arduino में रन किया जाता है। ये बार बार चलता रहता है, जब तक हम इसे पावर सप्लाई देते रहते हैं उतनी ही बार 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 ये रन होता रहता है। लेकिन ये सेटअप वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, ये केवल जब पहली बार हम पावर सप्लाई देते हैं तभी ये पोर्शन रन होता है। जैसे उदाहरण के तौर पर अब इस एलईडी को ब्लिंक करना है, ठीक है, तो एलईडी को ब्लिंक करने के लिए हमें इसको केवल एक ही बार बताना पड़ेगा कि पिन नंबर 13 आउटपुट है। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पिन मोड, ठीक है। यहाँ पर हमें बताना पड़ता है कि ये पिन मोड इसका कौन सा है, तो हम लिख देते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये 13 पिन है, तो आप चाहें तो इसे 13 लिख दीजिए, या इसे यहाँ पर जो LED नाम दिया था हमने, आप इसे LED pin को कॉपी कर लीजिए और यहाँ पर इसे हम पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद इसमें कामा लगाते हैं और इसे लिख देते हैं आउटपुट, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आप जो सिमुलेशन सॉफ्टवेयर का जब हम यूज़ करते हैं तो इसमें आपको टाइप करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, जो करेक्ट वे होता है इसे टाइप करने का वो ऑलरेडी आ जाता है। तो जो पिन मोड देखें आप, ये एक स्पेसिफिक तरह से लिखा हुआ है, यहाँ पर पिन छोटे में और मोड का एम जो है कैपिटल में है, फिर बाकी अक्षर जो है वह जो है छोटे ABCD में लिखे हुए हैं। तो इसी प्रकार से आपको जब भी किसी पिन का मोड बताना होता है कि वह आउटपुट है या इनपुट है, तो उसे इसी तरह से लिखना होगा। फिर उसे छोटा ब्रैकेट लगा करके जो पिन है उसका नाम लिख दें, जो भी नाम आपने दिया हो। उसके बाद आप वहाँ पर कामा लगा करके इनपुट या आउटपुट जो भी उस पिन को बनाना चाहते हैं वो टाइप कर दीजिए, लेकिन ये कैपिटल में होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से ये हम बता देते हैं इस सेंटेंस में कि पिन हमारी LED pin जो है वह आउटपुट की तरह यूज़ हो रही है, ठीक है। अब हमने ये बताने का जो काम है हमारा, ये इस बोर्ड को बता चुके हैं कि पिन हमारी LED की कौन सी है और उसका मोड आउटपुट है या इनपुट है, वह हमने सेटअप में बता चुके हैं। लेकिन अब इसे लूप में हमें ये बताना है कि इसे करना क्या है, ठीक है। मतलब कि इस LED को ऑन करना है या ऑफ करना है या बार बार ऑन ऑफ करना है, तो ये अब हमें इसे बताना पड़ेगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हम एक इसमें दोस्तों क्या होता है कि कुछ प्रोग्राम ऑलरेडी लिखे हुए होते हैं, ठीक है। इस प्रोग्रामिंग में कुछ प्रोग्राम पहले से लिखे हुए हैं जो आपको पूरा प्रोग्राम लिखने की आवश्यकता नहीं होती, आप केवल उसका कुछ उसका जो सिंटैक्स होता है वो लिख दीजिए और arduino ऑटोमेटिकली उस प्रोग्राम को फिर रन करने लगता है, उसे लाइब्रेरी से ही पूरा पोर्ट कर लेता है। जैसे कि अब मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ कि इसमें हम लेते हैं यहाँ पर डिजिटल राइट, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं डिजिटल राइट, ठीक है, ये डिजिटल राइट, ठीक। हमें डिजिटल राइट में क्या करना है, जो LED pin है इस LED pin को हमें सबसे पहले हम इसे लो कर देंगे, ठीक है।
सबसे पहले आप इसे लो कर दीजिए, ठीक। फिर उसके बाद हम यहाँ पर जब ये लो हो जाती है तो इसे हम लोग, मतलब ये लो का मतलब क्या होता है डिजिटल में, लो का मतलब ऑफ, ठीक है। जब हम किसी भी डिजिटल बोर्ड को यूज़ करते हैं तो उसमें किसी डिवाइस को लो करने का मतलब होता है बंद कर देना और हाई करने का मतलब होता है चालू कर देना। तो हम यहाँ पर डिजिटल राइट LED pin को अभी यहाँ पर लो कर रहे हैं, ठीक है। फिर इसमें डीले देंगे, फिर इसमें डीले लगाएंगे। डीले का मतलब होता है कि कितनी देर तक इसे हमें बंद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे डीले कर देते हैं और आपको बता दें कि यहाँ पर डीले जो है वह मिली सेकंड्स में दिया जाता है। arduino board में सेकंड्स नहीं होते हैं, इसमें हमें मिली सेकंड में बताना पड़ता है। तो यहाँ पर हम इसे 1000 मिली सेकंड्स यानी कि 1 सेकंड का डिले दे देते हैं, ठीक है। उसके बाद हम फिर इसे डिजिटल राइट फिर से हम ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर इसे फिर डिजिटल राइट कर देते हैं और LED pin, ये इस LED pin को मैं कॉपी कर लेता हूँ नाम को, और इसे यहाँ पर LED pin यहाँ पर इसे कामा लगाना पड़ेगा और इसे हाई कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद पुनः दोस्तों ये जो डिजिटल राइट है यहाँ पर हम ये जो डिले वाला है उस सिंटेक्स इसे फिर से कॉपी कर लेते हैं हम, क्योंकि इसे फिर डिले देना पड़ेगा हमें, क्योंकि फिर 1 सेकंड के लिए हाई रखना है इसे। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, ये लूप वाला पोर्शन है तो ये जब यहाँ पर LED pin high हो जाएगा 1 सेकंड के डिले के बाद, फिर से ये लूप फिर यहाँ पर आ जाएगा सिंटेक्स नंबर 8 पर, सेंटेंस नंबर 8 पर आ जाएगा और फिर से LED pin लो हो जाएगी। 1 सेकंड का डिले होगा, फिर पिन हाई हो जाएगी, फिर 1 सेकंड का डिले होगा, फिर प्रोग्राम यहाँ पर इस लूप में चलता रहेगा लगातार और जो LED pin है वह बार बार ऑन ऑफ ऑन ऑफ होती रहेगी। तो इस तरह से ये हम यहाँ पर प्रोग्राम करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपने देखा कि काफ़ी आसानी से हम इस arduino को प्रोग्राम कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर शुरू शुरू में अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको थोड़ा सा लगेगा कि ये क्या हो रहा है, लेकिन आप एक दो बार खुद से जब प्रोग्राम बना करके देखेंगे तो आप इसके यूज़ टू हो जाएंगे और ईज़िली आप इस प्रोग्राम को बनाने लगेंगे, ठीक है। जब एक बार हम प्रोग्रामिंग सीख जाते हैं तो इस arduino को यूज़ करना काफ़ी ईजी हो जाता है, ठीक है। अब देखिए जब हमें इसे सिमुलेट करके देखना है तो आपको सिंपली केवल ये जो सिमुलेशन वाला बटन है इसे क्लिक करना है तो देखिए जो जैसे ही ये रन हो जाएगा उसके बाद आप देखिए कि ये एलईडी जो है बार बार बंद चालू हो रहा है। 1 मिनट के लिए ऑन होता है, 1 सेकंड के लिए ऑन होता है, 1 सेकंड के लिए ऑफ हो जाता है। और साथ ही साथ देखें कि ये एलईडी जो है यहाँ पर ये एल लिखा हुआ दिख रहा है, ये बिल्ट इन एलईडी, तो पिन नंबर 13 है यहाँ पर एक एलईडी इस बोर्ड में ही कनेक्ट होती है। तो आप चाहें तो अगर मान लीजिए एलईडी नहीं खरीद कर लाना चाहते हैं और आपके पास बोर्ड है तो आप डायरेक्ट पिन नंबर 13 पर जो बिल्ट इन एलईडी है उसे डायरेक्ट भी ऑन ऑफ कर सकते हैं, आपको बाहर से कोई एलईडी लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से दोस्तों हम इस arduino board को प्रोग्राम करते हैं। आज के वीडियो में आपने जाना कि एक बेसिक स्ट्रक्चर किस तरह का होता है arduino प्रोग्राम का, और किस तरह से हम एक बिल्ट इन एलईडी को या एक एलईडी को इसमें कनेक्ट करके ऑन ऑफ कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह के हमारे लेटेस्ट वीडियो देखते रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना एवं ऑल नोटिफिकेशन को इनेबल करना ना भूलें।